आखिर वजन कम कौन नहीं करना चाहता? सभी करना चाहते हैं। और जब हम यंग होते हैं तब हम थोड़ा बहुत जंक खा भी लें तो भी ज़्यादा फर्क नहीं पड़ता, हम फिर भी पतले ही रहते हैं। लेकिन वही 40-50 साल उम्र आते आते आप जानते ही हैं कि क्या होता है। और इसीलिए आज के इस वीडियो में हम आपको पांच ऐसे food items बताएंगे जो आपके weight loss journey को ईजी कर देगा। और इसमें सबसे अच्छी बात तो ये है कि काफ़ी कॉमनली अवेलेबल है, ये कोई ऐसा यूरोपियन फूड नहीं है, ये हमको हमारे देश में सब जगह मिल जाएगा। नमस्कार, मैं हूं nutritionist Vishal Agrawal. अगर आप अपने weight loss journey को इजी बनाना चाहते हैं तो अभी ही हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, क्योंकि हम हर संडे weight loss पर वीडियोस लाते हैं। देखिए, weight loss करने के लिए मैंने अपने पिछले वीडियो में आपको एक कंसेप्ट बताया था, जहां पर मैंने ये कहा था कि आपको कैलोरीज तो कम लेनी ही है, उस चीज का तो आपको ध्यान रखना ही है, लेकिन साथ ही साथ आपको इस चीज का भी ध्यान रखना है कि आपको अपने हार्मोनल लेवल्स, जो फैट मेकिंग हार्मोन्स हैं, उसको नॉर्मल रखना है। अब ये फैट मेकिंग हार्मोन्स कौन से हैं? देखिए, तीन हैं, वो है कॉर्टिसोल, इंसुलिन और ईस्ट्रोजन। अब इन तीनों हार्मोन्स में से एक ऐसा हार्मोन है जो आपके फैट को सबसे ज्यादा स्टोर करता है और वो है इंसुलिन। जी हाँ, इंसुलिन एक ऐसा हार्मोन है जो पैनक्रियास से बनता है और इंसुलिन का सिर्फ एक ही काम है, वो है आपके फूड में, आपके भोजन में जो कार्बोहाइड्रेट्स हैं और जो दूसरे भी न्यूट्रिशन है, जैसे प्रोटीन है या फिर दूसरे माइक्रो न्यूट्रिएंट्स है, इसको एब्जॉर्ब करना और आपको एनर्जी देना। लेकिन सबसे ज्यादा इंसुलिन रिस्पॉन्स आता है ग्लूकोज से। देखिए, होता क्या है, जब आप कार्बोहाइड्रेट रिच फूड लेते हैं तब वो हमारे पेट में जाकर ग्लूकोज में कन्वर्ट हो जाता है और इस ग्लूकोज को सेल के अंदर डालने के लिए इंसुलिन की जरूरत पड़ती है और जब ये ग्लूकोज जो है जब सेल के अंदर जाता है तो हमको एनर्जी प्रोवाइड करता है। अब बात यह है कि जब ये ग्लूकोज से हमको एनर्जी मिलेगा तो हमारा फैट बर्निंग रुक जाएगा। साथ में जब हम एक्सेस कार्बोहाइड्रेट लेंगे तो वो बेसिकली फैट में कन्वर्ट हो जाएगा और इसीलिए आजकल ओबेसिटी बढ़ रही है और मोटापा बढ़ रहा है। मोटापे का कारण ये नहीं है कि लोग ज्यादा फैट रिच फूड ले रहे हैं, बेसिकली लोग कार्बोहाइड्रेट रिच फूड ले रहे हैं, जिस वजह से वो फैट में कन्वर्ट हो रहा है। तो अगर आप अपनी डाइट से कार्बोहाइड्रेट्स को कम कर दें तो फिर आपका फैट बर्निंग अपने आप शुरू हो जाएगा। तो अगर आप अपनी डाइट में कार्बोहाइड्रेट्स का कंजम्पशन कम कर देंगे तो आपकी बॉडी के पास और कोई ऑप्शन बचेगा नहीं सिवाय इसके कि वो अपने बॉडी का फैट बर्न करे आपके एनर्जी के लिए। और जब बॉडी का फैट बर्न होगा तो आपका weight loss होगा। और यही चीज हम हमारे LDCF diet में सिखाते हैं। वैसे LDCF diet में हंड्रेड्स ऑफ food items हैं जो आप ले सकते हैं, जो हम उसमें आपको सिखाते हैं। और हम ये भी सिखाते हैं कि आप कोई रेसिपी को कैसे बनाएं। जैसे फॉर एग्जांपल दलिया, जिसमें बेसिकली कार्बोहाइड्रेट्स बहुत ज्यादा है, लेकिन आप दलिया को ऐसे कैसे बना सकते हैं जहां पर कार्बोहाइड्रेट्स 10% के नीचे आ जाए। तो ये बेसिकली हम LDCF diet में सिखाते हैं। और उन्हीं 100 food items में से 5 ऐसे food items मैं आज आपको बताने वाला हूं।
तो सबसे पहला food item जो आपको अपने weight loss journey में इनकॉर्पोरेट करना चाहिए वो है मिस्सी रोटी। देखिए, मिस्सी रोटी बेसिकली बंगाल ग्राम या फिर चने से बनता है। देखिए, मिस्सी रोटी में जो कार्बोहाइड्रेट है वो है 43 ग्राम पर 100 ग्राम। देखिए, अगर आप मिस्सी रोटी को जवार, बाजरा, रागी, गेहूं या फिर मल्टीग्रेन आटे से कंपेयर करते हैं तो इनमें लगभग 50 से 60 ग्राम या शायद हो सकता है 65 ग्राम पर 100 ग्राम कार्बोहाइड्रेट होता है, और वही मिस्सी रोटी में सिर्फ 43 ग्राम। अब साथ में अगर आप लौकी के पल्प को अगर आप मिस्सी रोटी के आटे में मिक्स कर दें तो वही कार्बोहाइड्रेट परसेंटेज 25 ग्राम पर 100 ग्राम हो जाता है। अब नेक्स्ट जो इस लिस्ट में है वो है स्प्राउटेड मूंग दाल, जो कि एक तरह से सुपर फूड भी है। इसे मैं खुद लंच से पहले कंज्यूम करता हूं रोज। इवन मेरे खुद के weight loss journey में स्प्राउटेड मूंग दाल का काफी बड़ा कंट्रीब्यूशन रहा है। तो स्प्राउटेड मूंग दाल बेसिकली प्रोटीन और फाइबर में काफी रिच होता है। हालांकि इसमें कार्बोहाइड्रेट की मात्रा मॉडरेट होती है, लेकिन अगर आप इसमें दूसरे वेजिटेबल्स, मतलब अगर आप इसे सैलेड बना लें तो फिर ओवरऑल कार्बोहाइड्रेट परसेंटेज इसमें ड्रॉप हो जाता है। एडिशनली स्प्राउटेड मूंग दाल में काफी ज्यादा दूसरे माइक्रोन्यूट्रिएंट्स है, जैसे कि आयरन। आयरन बेसिकली एक एनेमिक पेशेंट के लिए भी इंपॉर्टेंट है, साथ में वुमेन्स के लिए भी आयरन काफी इंपॉर्टेंट हो जाता है। अब इसके अलावा स्प्राउटेड मूंग दाल सैलेड कैल्शियम रिच भी होता है, जो कि बढ़ती हुई उम्र में स्ट्रॉन्ग बोन्स के लिए इंपॉर्टेंट है। साथ में विटामिन डी भी इंपॉर्टेंट है, जो कि कैल्शियम के एब्जॉर्प्शन में काम आता है। बेसिकली स्प्राउटेड मूंग दाल आपको खाने से पहले लेना है ताकि आपका पेट थोड़ा-थोड़ा भरा हुआ रहे और आप जो हाई कार्ब फूड है जैसे कि रोटी या फिर चावल, उसका सेवन कम करें। अब थर्ड फूड ऑप्शन इस लिस्ट में है वो है छाछ। जी हाँ, छाछ बेसिकली एक अच्छा फूड ऑप्शन है, लो इन कार्ब होता है, साथ में आपके digestion में भी आपको हेल्प करता है। इसीलिए आपको छाछ को लंच में इनकॉर्पोरेट करना चाहिए। छाछ को अक्सर लोग खाने के बाद ही कंज्यूम करते हैं, ऑब्वियसली क्योंकि digestion में हेल्प करता है। छाछ बेसिकली आपको फुल रखेगा, आपको ज्यादा लंबे समय तक भूख नहीं लगेगी और साथ में इसमें प्रोबायोटिक्स भी है तो आपके गट हेल्थ को भी इंप्रूव करेगा। आप छाछ में पुदीना और जीरा पाउडर भी मिक्स कर सकते हैं, जिससे छाछ का जो टेस्ट है वो और भी अच्छा हो जाएगा। अब चौथा food item है एग्स। जी हाँ, एग्स में तो मैंने स्पेसिफिकली वीडियो बनाया था और एग्स बेसिकली एक कंप्लीट फूड है, एक सुपर फूड है एग। एक अंडे में लगभग 6 ग्राम प्रोटीन होता है, इसमें जीरो कार्ब है और बहुत सारे माइक्रोन्यूट्रिएंट्स हैं जो कि एक प्योर फॉर्म में है। उसका जो एब्जॉर्प्शन रेट है वो काफी अच्छा होता है। एग्स में प्रोटीन और फैट का कॉम्बिनेशन भी है जो कि इसको काफी हेल्दी बनाता है। अच्छा, एक और चीज, लोगों को काफी डाउट होता है कि अगर कोई हार्ट का पेशेंट है तो क्या उनको एग्स लेना चाहिए। तो एग्स देखिए, आप दिन में 2 से 3 अंडे आप ले सकते हैं, लेकिन अगर आप हार्ट के मरीज हैं तो आप उसमें से एक अंडे का जो योक है वो आप हटा सकते हैं, बाकी का आप कंज्यूम कर सकते हैं। अब अगर आपको एग्स के बारे में और जानना है तो मैंने डिस्क्रिप्शन में इस वीडियो का लिंक डाला हुआ है।
अब देखिए इस लिस्ट में जो फिफ्थ food item है वो है स्टीविया। देखिए स्टीविया अपने आप में कोई food item नहीं है, ये एक नेचुरल स्वीटनर है जिसे आप अपने दूसरे जो food items हैं उसमें आप ऐड कर सकते हैं और इसका आनंद ले सकते हैं। बेसिकली जो आप रिफाइंड शुगर आप अपने weight loss journey में इसका परहेज करते हैं और आप अपने जो फेवरेट स्वीट्स हैं उसका आप परहेज करते हैं क्योंकि उसमें भी वो रिफाइंड शुगर है, तो अब आप अपने घर में उन मिठाइयों को बना सकते हैं विद स्टीविया। या फिर अगर आप चाय में अगर आप शुगर डालते हैं, रिफाइंड शुगर जो डालते हैं, उसके जगह आप स्टीविया डाल सकते हैं। और बेसिकली स्टीविया में कोई हेल्थ का नुकसान नहीं होता। देखिए मार्केट में आज के समय ऐसे भी कुछ स्वीटनर्स हैं जो कि आर्टिफिशियल हैं, जिसमें जीरो कैलोरीज हैं और वो आपके फूड को इनफ मीठा बना सकता है, बट वो आपको अंदर से अनहेल्दी कर देता है। भले ही उसमें जीरो कैलोरी हो, आपका weight loss हो जाएगा या फिर आपकी डायबिटीज भी ठीक ठाक हो सकती है, बट आपको लॉन्ग रन में वो अनहेल्दी बनाएगा। तो ऐसे weight loss का भी क्या फायदा जो बेसिकली आपको अंदर से खोखला बनाए या फिर अनहेल्दी बनाए। तो इसीलिए आप स्टीविया का उपयोग कर सकते हैं। अच्छा, स्टीविया के साथ में आप मॉन्क फ्रूट भी उसमें ऐड कर सकते हैं, तो आपका जो आफ्टर टेस्ट का इशू होता है कुछ लोगों को स्टीविया से, तो वो इशू नहीं होगा। देखिए हमारा जो weight loss course है और इवन डायबिटीज रिवर्सल कोर्स है, उसमें हमारे काफी रेसिपी वीडियोस भी हैं जहां पर हमने स्टीविया और मॉन्क फ्रूट को यूज किया है। तो आप हमारे कोर्स को भी ज्वाइन कर सकते हैं जिसका लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है। इस वीडियो में हमने बेसिकली एक ऐसे पैटर्न के बारे में बात किया है जिसको अगर आप इन food items के साथ कंबाइन करेंगे तो आपका weight loss journey और भी फास्ट हो जाएगा। Thank you friends, अगर आपको ये वीडियो पसंद आए तो आप अपने फ्रेंड्स और फैमिली के साथ इसे शेयर करें और हमारे चैनल को जरूर सब्सक्राइब कीजिए ताकि आपको हमारे आगे की वीडियो अपडेट्स मिलते रहें। साथ में बेल आइकन भी प्रेस कीजिएगा। Thank you.